हेलो, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में 15 डिगरी का एंगल बना कर दिखाने जा रहा हूँ कमपस और असकेल की साइसा से, सबसे पहले एक लाइन डोग करना है फिर उसके इंड पाइंट पे एक आर्क लगाना है, फिर इस आर्क को उसी लेटियस से दूसरा आर्क लगाना है कि जहां पे यह आर्क खट किया है, वहां से इस एंगल को बाइसेक कर दें इससे यह पहले ठर्टी डिगरी का एंगल बन गया अब इस एंगल को बाइसेक कर देते हैं यह 30 डिगरी का एंगल बना है, यहां से यहां सक 30 डिगरी इस एंगल को बाइसेट करना है इसलिए थोड़ा सा रेडियस छोड़ा कर लिजे तो फिर अब इसे जॉइंग कीजिए यह देखें शटी डिगरी का एंगल बन कर त्यार हो गया इसका नाम देदें पी, क्यू, और यह एंगल फिफ्टी डिगरी का है थैंक यू